नमस्कार, मैं Ashok Priyadarshi. आज की इस रिपोर्ट में हम बताने की कोशिश करेंगे कि कैसे 831 साल बाद nalanda university के गौरवशाली इतिहास को दोहराया गया है। हम बताने की कोशिश करेंगे कि nalanda university की खासियत क्या है, जिसका उद्घाटन 19 जून को प्रधानमंत्री narendra modi ने 17 देशों के राजदूतों की मौजूदगी में किया है। बता दें कि प्राचीन nalanda university Bihar के नालंदा जिले के नालंदा में अवस्थित था, लेकिन नया यूनिवर्सिटी नालंदा जिले के राजगीर में निर्माण किया गया है, जो प्राचीन nalanda university से करीब 12 किलोमीटर और पटना से करीब 100 किलोमीटर दूर है। नया यूनिवर्सिटी इसलिए खास है कि इसे विश्व स्तरीय मानक के अनुरूप निर्माण किया गया है। फिलहाल nalanda university में 17 देशों के 400 विद्यार्थी अध्ययनरत हैं। स्नातकोत्तर एवं पीएचडी के कुल सात विषयों की पढ़ाई हो रही है, जबकि दो अन्य विषय इस शैक्षणिक सत्र से शुरू होने वाले हैं। वहीं डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स के लिए कुल 10 विषयों की पढ़ाई संचालित किए जा रहे हैं। नया यूनिवर्सिटी करीब 455 एकड़ भूभाग में बनाया गया है, जिसमें 221 संरचनाएं हैं। यह करीब 1750 करोड़ रुपए की लागत से बनी है। इस परिसर में एशिया का सबसे बड़ा लाइब्रेरी का निर्माण किया गया है, जहां तीन लाख से अधिक पुस्तकें रखने की क्षमता है। nalanda university में दो एकेडमिक बिल्डिंग बनाए गए हैं। इनमें 40 क्लासरूम हैं, जिसमें 1900 छात्र बैठ सकते हैं। दो प्रशासनिक ब्लॉक हैं। इसके अलावा 300 सीटों वाला भव्य ऑडिटोरियम बनाया गया है। एक सौ संतानवे शैक्षणिक आवास इकाइयां हैं, जबकि 550 छात्रों के लिए छात्रावास। Sports complex, medical centre, commercial centre, faculty club जैसी कई सुविधाएं हैं। यही नहीं, नए यूनिवर्सिटी के निर्माण में प्राचीन नालंदा के वास्तुशिल्प डिजाइन को शामिल किया गया है। यूनिवर्सिटी परिसर में 100 एकड़ में कुल चार तालाबों का समूह है। करीब 150 एकड़ में पेड़ पौधे लगाए गए हैं। nalanda university की बुनियादी ढांचा नेट जीरो ग्रीन कैंपस के रूप में विकसित किया गया है, यानी कि यहाँ कार्बन का उत्सर्जन स्तर शून्य है। इसे प्रकृति के अनुकूल रखने की कोशिश की गई है। कुल मिलाकर यह कह सकते हैं कि nalanda university के निर्माण में आधुनिक जरूरतों का ख्याल जरूर रखा गया है, लेकिन इसके मूल में प्राचीन nalanda university के उद्देश्य और दर्शन को समाहित करने का पूरा प्रयास किया गया है। इस भव्य यूनिवर्सिटी की रूपरेखा आर्किटेक्ट बीबी जोशी ने तैयार किया था। हालांकि आज़ादी के बाद Bihar सरकार ने नालंदा के खंडहर के समीप भिक्षु जगदीश कश्यप के प्रयास से 20 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को नव नालंदा महाविहार की स्थापना की गई थी।
भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसकी बुनियाद रखी थी, लेकिन प्राचीन nalanda university के उत्तराधिकारी संस्थान के रूप में दुनिया में वो ख्याति नहीं हासिल कर पाया। तब 2006 में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के सुझाव पर Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने पहल शुरू किया था। 2007 में Bihar विधानसभा में सर्वसम्मति से यूनिवर्सिटी ऑफ nalanda एक्ट पारित किया गया, लेकिन अक्टूबर 2009 में पूर्वी एशियाई देशों के थाईलैंड में आयोजित सम्मेलन में सदस्य देशों ने nalanda university की पुनर्स्थापना का सामूहिक निर्णय लिया। इसके बाद nalanda को केंद्रीय यूनिवर्सिटी के रूप में विकसित करने का फैसला किया गया। तब विदेश मंत्री प्रणब मुखर्जी थे, जो बाद में राष्ट्रपति भी बने। प्रणब मुखर्जी की देखरेख में nalanda university विधेयक 2010 तैयार किया गया, जिसे लोकसभा और राज्यसभा में पारित किया गया। यूनिवर्सिटी ऑफ nalanda के गवर्निंग बॉडी में केंद्र और राज्य सरकार के अलावा मलेशिया, सिंगापुर, चीन, Burma, Japan, Indonesia, Thailand, Cambodia, Sri Lanka, Tibet, Vietnam, Laos समेत सभी बुद्धिस्ट और पार्टिसिपेटिंग देश सदस्य बनाए गए। हालांकि सुखद परिणति 19 जून 2024 को देखने को मिला, जब प्रधानमंत्री narendra modi ने nalanda university का उद्घाटन किया। इस ऐतिहासिक मौके का 17 देशों के राजदूत के अलावा Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, मुख्यमंत्री nitish kumar और विदेश मंत्री एस जयशंकर समेत अनेक गण्यमान्य साक्षी बने। हालांकि 25 नवंबर 2010 को ही कुलपति की नियुक्ति कर दी गई थी, लेकिन अध्ययन अध्यापन का सत्र 2014 से शुरू हुआ। 19 सितंबर 2014 को तत्कालीन विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने राजगीर कन्वेंशन हॉल में nalanda university की शुरुआत की थी, लेकिन बिल्डिंग की आधारशिला 27 अगस्त 2016 को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने राजगीर के पिलखी गांव में रखी थी। दरअसल nalanda university एक यूनिवर्सिटी नहीं, भारत की शिक्षा, संस्कृति और ज्ञान के केंद्र के रूप में बड़ी पहचान रही है। दुनिया में जब ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की स्थापना भी नहीं हुई थी, इसके 600 साल पहले nalanda university की स्थापना की गई थी। प्राचीन nalanda university की स्थापना 427 में सम्राट कुमार गुप्त द्वारा किया गया था। यूनिवर्सिटी में 1500 शिक्षक और 10,000 छात्र थे। शोध और साधना के कारण दुनिया में nalanda university की ख्याति थी, लेकिन ग्यारह सौ तिरानवे में बख्तियार खिलजी ने जलाकर खंडहर में तब्दील कर दिया। देखें तो इतिहास के कालखंड में लौटना संभव नहीं है, लेकिन प्राचीन इतिहास से प्रेरणा लेकर नए इतिहास गढ़े जा सकते हैं। 831 साल बाद प्राचीन nalanda university की तर्ज पर नए nalanda university का निर्माण इसी कड़ी का ताजा उदाहरण है। धन्यवाद।